नमस्कार दोस्तों मैं बिने दुबे मुंबई से नमस्कार मैं काजर निशा इस समय हूँ एमधाबाद में मोधी जी के गुजराथ में उस वेक्ति के लिए जिसके साथ नाइंसाफी हुई है और पूरा देश चाहता है कि हम उसकी आवाज उठाएं दोस्तों जिस तरह से आप हमें कमेंट करते हो हम बहुत दिल से आपके कमेंट परते हैं आपकी गुजारिश आपकी विरंती हम सब को मिलती है हमारी पूरी टीम को मिलती है तो पहले आपने कहा था कि डॉक्टर का फील की आवाज उठाए और भाई ने जिस तरह से आवाज उ तो वो हम आवाज उठाने आ रहे हैं आपका साथ हमें चाहिए हम सफल हुए क्योंकि उसमें आपकी ताकत थी आप जैसे हजारों करोडों लोग जो इस देश के लोग हैं उन्होंने हमें सम्मान दिया हमारे हाथों को ताकत दी इसकी वज़े से आज डॉक्टर कफी खान अप केले लड़ रही है वो भी उस वेक्ति के खिलाब जिसे देश का सबसे ताकत वर इंसान कहा जाता है साथियो वहां हम गए तो सही लेकिन हम ही गए और हमने उनका दर्द देखा आप गए नहीं हो आप मिले नहीं हो आपने तस्वीरों में उनको देखा होगा वीडियो के मा versión माध्यम से अपने वीडियो के माध्यम साब को बताएंगे वो दर्द्वी तकलीफ जो इनको आपके घर तक ना पहुचे Walker वही तो लड़ाई हम लड़ते हैं क्यों महीं ये लड़ाई कोई संजीव भट की नहीं है, ये लड़ाई काजर निशाद की नहीं है, ये लड़ाई विने दुबे की नहीं है, ये लड़ाई आप की है अगर आज आप चुक रहें तो कल आप संजीव भट होंगे, कल आप कफिल खान होंगे हमारी कोशिश होती है कि इस मामले में जितना हो सकता है जन्ता को चागरूप करें लोगों के अंदर ये भाव बरें कि आप हमें संजीवट के लिए आवाज उठानी है क्योंकि उनके घर में बेसाहारी एक मजबूत इरादों से एक मजबूत इरादों की मिला उनके घर पे रहती है जो उनकी पतनी है जिस तकलीफ में उन्होंने हमें अपनी बाते बताई है मैं सल्यूट करता हूँ उनके जजबे को कि वो आज भी हारी नहीं है और इस इतजार में है कि उसको इस देश में नयाय मिलेगा उनको विश्वास है आपके साथ पर कि एक नएक दिन आप उनका साथ देंगे हम लोग निकल चुके हैं इस रास्ते पे अब आपकी बारी है आप सब हमारा साथ दीजिये देखिए भाई में इतना बताया उतने में तो मेरी आँख भर आई अगर हम आपको बता दे कि इस तकलीफ से वो गुजर रही है अब से नहीं महीनों से सालों से दोस्तों आप सब भी ये तकलीफ से ना गुजरे ना हो आपके साथ भी ऐसा और किसी के साथ भी ऐसा ना हो जो सच है वो सच्चाई सब के सामने आनी चाहिए ये तानाशा वाली सरकार जो है वो हमें तोड़ती है हमारे परिवार को तोड़ती है ये एक जूटता जो हमारी तोड़ती हैं, हम यह आगे नहीं बुने देंगे आप सबका साथ हमें चाहिए बस और नरेंद्र मोधी जी को एक खुले हमाई तरफ से निवेदन है जितना ताकत है आप लगा लीजिए जितनी आपके पर प्रशासन है जितनी अधिकारी है सारों को हमारे पीछे लगा दीजे अब हम लोग संजीव भट को घर वापस लेके आएंगे जय हिंग जय महाराश्रा जय हिंग सारों को जय हिंग सारों को जय हिंग जय हिंग एंग क्या है जय हिंग